खुशामदीद दोस्तों, राम राम सलाम, आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको एक लोक कथा सुनाने जा रहा हूँ। ये लोक कथा आज के माहौल के ऊपर आधारित है। जैसे आजकल हरियाणा में इलेक्शन का दौर है, नेता शाम को किसी पार्टी में होता है, सुबह किसी पार्टी में होता है। तो इसी तरह के इन्वायरमेंट के ऊपर एक हमारे गांव के, जब हम बच्चे थे, हमारे हम दादाजी कहते थे, नन्ना पंडित होता था। तो नन्ना बामण ऐसे कहते हुए चलता था, नन्ना बामण कह गया जमाना बह गया। जमाना बहने का मतलब होता है इंटीग्रिटी डाउटफुल होती। उस समय आर्य समाज के भजन भी आया करते थे, वो भी भजन गाया करते थे कि लोटा दो लोटा होती तो छन जाती, ये तो कुएं में ही भंग मिलाई। भाई ये तो कुएं में भांग मिला रखी है, पूरा आवक आवा खराब हो गया। आवा होता है, भट्ठा लगाते थे पहले गांव के बाहर, ईंटें निकाल के किसान लोग, जमींदार लोग, और फिर उसको पकाते थे। कई बार वो भट्ठा बैठ जाता था, ईंटें जुड़ जाती थी, तो तब वो कहते थे भट्ठा बैठ गया। वो ईंटें जो नहीं, वो आजकल के भी जो भट्ठे हैं जिनको चिमनियाँ कहते हैं, उनमें भी कई बार भट्ठा बैठ जाता है, ज़्यादा ईंट होने से कई बार ईंटों के जामे बन जाते हैं। तो जो कोयला जल गया, लेबर गई, वो तो गई, उस गेड़ को खाली कराने के लिए भी जो है नहीं पैसे लगते हैं, इसे कहते हैं भट्ठा बैठना। तो ऐसा लगता है जैसे समाज का भट्ठा ही बैठ गया, देश का नेशनल करेक्टर डाउन आ गया। कई बार तो शक ऐसे होने लगता है भाई भगत सिंह जैसे लोगों ने उन्नीस सौ छियालीस में जो नेवी का रिवोल्ट हुआ था, एयरफोर्स के अंदर रिवोल्ट हुआ था, आर्मी के अठारह सत्तावन का गदर था कि लोगों ने अपनी कुर्बानियां दी, क्या वो इसीलिए दी थी कि चारों तरफ भ्रष्टाचार का बोलबाला हो? तो इसी के ऊपर दादा नन्ना एक कहानी सुना करता था, लोक कथा सुनाता था। वो कहा करते थे कि एक बार एक हंस की और कौवे की, एक कागे की दोस्ती थी, लेकिन वो इलाके उनके दूर दूर थे। लेकिन उस समय जो है नी अकाल पड़ते थे, कई बार जो नहीं भयंकर अकाल पड़ जाता था। नदियाँ तो थी पर नहरें नहीं थी, न बिजली थी न ट्यूबवेल थे, खेती वर्षा पर आधारित होती थी। तो एक बार ऐसा भयंकर अकाल पड़ा, जैसे हमारे हरियाणा के अंदर अठारह सौ चालीस संवत अठारह सौ चालीस का अकाल, जिसे चालीस अकाल कहते हैं, ये सत्रह सौ तिरासी में पड़ा था।
कुएं और तालाबों का पानी सूख गया, आधा हरियाणा खाली हो गया था, यमुना नदी की तरफ चला गया था। तो ऐसे में तालाब और जो नहीं वो कुएं सब पानी ख़त्म हो गया और हंस जो नहीं पानी में रहता है। तब हंस और हंसनी बात करने लगे, चलो भाई अब इस इलाके को छोड़ते हैं और दोबारा चौमासा आएगा, बरसात का सीजन आएगा, अगर बरसात हुई तो फिर आ जाएंगे। वो अपने एक दोस्त, हंस का एक दोस्त था कागा, वो उस कागा के पास चले गए। दो तीन दिन में पहुंचे, जाने लगे। जाते जाते दो तीन दिन लग गए। जब वो वहाँ पहुँचे तो हंस कहने लगा दूर से, देखो वो है मेरा दोस्त कागा। और कागा उस टाइम बिस्टा में चोंच मार रहा था। तो हंसनी कहने लगी, ये कैसा दोस्त है, ये तो गू खाना है, ये तो गू में चोंच मारा है। हरियाणा के अंदर ये भी एक कहावत है, गू खाना, नीचे कर्म करना, गंदे काम करना। कौवे ने ये बात सुन ली, उसको बड़ी पिंच हुई। लेकिन हमारे समाज के अंदर एक ये भी बात कहा कही जाती है, वे फलाना आदमी वो Kaag बरगा शाना है। कागा इस बात को अंदर ही पी गया गुस्से को। उसने बड़ी आओ भक्त की अपने दोस्त की, खूब उसकी सेवा की। वो तीन चार महीने तक रहे। लेकिन कहते हैं बोल का घाव नहीं बढ़ता, लठ का घाव तो बढ़ जाता है। उसको एक टीस थी और वो हंसनी को सबक सिखाना चाहता था। तो फिर चौमासा आ गया, बरसात का सीजन आ गया। हंस कहने लगा भाई हम चलें। तो उसने दावत दी शाम को और उसने कहा ठीक है भाई सुबह चल ले जाना। जब वो जाने लगा और हंसनी जाने के लिए तैयार हुई तो कागा कहने लगा, तू तो यहीं रहो, तू कहाँ जाएगी, तेरे कौन जाने देगा, तू तो मेरे घर वाली है, तेरे को तो मैं ब्याह के लिया था, शादी करके लिया हूँ। तो हंस कहने लगा भाई ये कैसे आछी भाई, ये तो ये कैसे हो सकता। उसने कहा भाई गांव वालों से पूछ ले। हंस सहमत हो गया। तो पंचायत होगी, गांव के फैसले तो पंचायत में होते हैं। तो उसमें मेजोरिटी में कागे थे, जो पांच आदमी फैसला करने वाले होते हैं वो निकल के एक तरफ गए। जैसे आजकल यूएनओ है, यूएनओ में भी पांच देश हैं जिनके पास वीटो पावर है। यूएसए है, रसिया है, चीन है, फ्रांस है, इंग्लैंड है। इसी तरह पांच कागे न्यारे गए। वो कहने लगे भाई हंस तो आज चला जाएगा और इस कागे ने यहाँ रहना, ये हमारा भाई है, हमारी जाति भी मिलती है, हमारा धर्म भी मिलता है, और इसके पास अपन रोज होका पीने जाना। अगर हम ये कहेंगे भाई ये हंसनी हंस की है, तो ये नू कहेगा मेरी खुशवादी मेरी बहू ये होका पीने ने भी जी करे है।
तो इसलिए उन्होंने फैसला किया, भाई ये कागा तो अपनी जाति का है, अपने धर्म का है, इसलिए उन्होंने उसके हक में फैसला दे दिया, भाई हाँ ये सच्ची बात है, ये कागा ब्याह के लिया था इसको हंसनी को, हरम बारात में गए थे। एक पंच ने कहा मुझे गिलास रुपया मिला था, बड़ा गेडी वाला गिलास दिया था। दूसरे ने कहा मैं थम्बू की घोड़ी मांग के लेके गया था। तीसरे ने कहा मेरा कच्चे घर में डेरा था। चौथे ने कहा मेरा बहुत बड़ा दरवाजे में डेरा था। पांचवें ने कहा इसका मामा का थापा लग गया था, सौ रुपये मिले थे थापा लुवाई के, समझन न दिए थे। चलो पंचायत का फैसला गांव में सर्वमान्य होता, उसने मान लिया हंस ने। और वो जाने लग गया तो बस स्टैंड पर छोड़ने गांव की सीमा तक, वो जैसे आज तक बस स्टैंड छोड़ तक छोड़ के आते हैं, वो कागा उसको छोड़ने लग गया और हंस रोने लग गया। कहने लग गया बड़ी करी रे अरदास, घोड़ा दाना खावन घास, अरे मेरे यार तन्ने ऐसी करी ऐसी के करनी थी। तो कागा कहने लग गया चल वापिस चलते हैं, सोचेंगे कुछ इलाज। और आज फिर दावत दी उसने। और सुबह हंसनी को भी कहा भाई जाओ तुम भी। उसने कहा भाई बात सुन, जब तुम आए तो इस तेरी हंसनी ने कहा था यो कैसा दोस्त है, ये तो गुंखाना दोस्त है। तो मैं ये सिद्ध करना चाहता था ये देसी गुंखाना का है, ये पंचायतियों ने फैसला कर दिया। तो मेजोरिटी में ये इनकी इंटीग्रिटी डाउटफुल है, नेशनल करेक्टर डाउन है, और ख़ासकर नेताओं का। ये भी कहावत है, जिसी नकटी देवी ईसाई नकटा पुजारी, जैसी जनता है वैसे ही नेता है, क्योंकि वो हमारे अंदर से निकल कर गए हैं। इसलिए भाइयों जाति के आधार पर और धर्म के आधार पर जैसे कवियों ने फैसला किया ये हमारी जाति का है, ये ब्राह्मण भाई है, ये जाट भाई है, या ये दलित भाई है, ये बैकवर्ड भाई है, अगर इस तरह से वोट दोगे तो इसी तरह के फैसले होंगे और फिर रोना। इसलिए मेरी भाइयों से ये विनती है, मेरा कहानी सुनाने का तात्पर्य भी ये है कि जाति से धर्म से ऊपर उठकर अच्छे आदमी को वोट दो, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो। लेकिन नेताओं ने एक धर्म अपना लिया। गुरदयाल सिंह ढिल्लों पंजाब के अंदर वो मंत्री होते थे, उन्होंने एक बार कहा था कि असेंबली में डिग पाओ चाहे रोशनदान में को डिग पाओ, बस किसी तरह से एमएलए बन जाओ, लूट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा आपको, सरकारी परमिट मिल जाएगा। यही आजकल के नेताओं ने कर रखा है। एमएलए जो नहीं दुष्यंत की पार्टी से बनते हैं, सात भाजपा का देते हैं, फिर जो नहीं एमपी के इलेक्शन में कांग्रेस ज्वाइन कर लेते हैं, कांग्रेस का टिकट नहीं मिलता तो एमएलए में दोबारा भाजपा में आ जाते हैं। तो ये जो नहीं नेशनल करैक्टर जो डाउन आ रहा है, ये हम सब की जिम्मेवारी है। अगर हम ऐसे नेताओं को वोट ना दें अगर हम अच्छे लोगों को वोट देना शुरू करेंगे, जाति पाति धर्म से ऊपर उठकर वोट देना शुरू करेंगे, तो पार्टियां भी अच्छे लोगों को टिकट देना शुरू कर देंगी। साहित्य समाज का दर्पण होता है, जैसा समाज होता है वैसे ही उसके नेता होते हैं। इसलिए सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि इस लोक कथा को ध्यान में रखते हुए अपना वोट अच्छे लोगों को दें, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों। अच्छे लोग जहाँ भी जाएंगे वो अच्छाई फैलाएंगे, बुरे लोग जहाँ भी जाएंगे वो बुराई को फैलाएंगे। एक बार नानक जी किसी गांव में गए तो लोगों ने पत्थर मारे। नानक जी कहने लगे बसते रहो। फिर वो दूसरे गांव में गए तो लोगों ने उसकी बात ध्यान से सुनी, बड़ा अच्छा खाना खिलाया। नानक जी ने कहा उजड़ जाओ। तो बाला और मर्दाना उसके साथ थे, उन्होंने कहा गुरु जी ये कैसे? कि भाई ये अच्छे लोग हैं, उजड़ेंगे, जहाँ भी जाएंगे अपनी अच्छाई फैलाएंगे, और बुराई एक जगह ही पड़ी हुई अच्छी होती है। तो भाइयों अच्छे काम करो, अच्छे लोगों को वोट दो। मेरा ये कहानी सुनाने का उद्देश्य यही था। Thank you very much. अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कृपया इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.